शहडोल जिले में इन दिनों रेत के कारोबार में सफेद पोश जिले के सफेद पोशों के नाम खुलकर सामने आ रहे हैं। माफियाओं की तर्ज पर रेत का पूरा कारोबार वंशिका ग्रुप के साथ मिलकर जिले के कई नेता बाकायदा एग्रीमेंट के साथ कर रहे हैं। इस महामारी के बाद जहां सरकार लगातार आम जिंदगी को पटरी पर लाने की कवायद में जुटी हुई है, वहीं आसमान छूती कीमतों वाली रेत विकास में बाधा बनती नजर आ रही है। बड़ा सवाल यह भी है कि जिले में माइनिंग कॉरपोरेशन और खनिज विभाग के जिम्मेदारों की निगरानी के बावजूद जिला मुख्यालय से लगी सोन नदी में बेखौफ नियम विरुद्ध रेत उत्खनन हो रहा है। इसका अंदाजा तमाम उन शिकायतों से भी लगाया जा सकता है जिसमें रेत ठेकेदार की शिकायत जनप्रतिनिधियों द्वारा की गई है। लगातार अवैध रेत उत्खनन से पर्यावरण एवं जलीय जीव जंतु के अस्तित्व पर संकट गहराता जा रहा है। शहडोल जिले की आधा सैकड़ा रेत खनन वंशिका ग्रुप ने तीन वर्ष के जब से ले तो ली है, लेकिन उत्खनन कायदे कानून को ताक पर रखकर किया जा रहा है, जो कि लगातार जारी है। सूत्रों की माने तो हाल ही में खनिज विभाग द्वारा इन पर करोड़ों रुपए की कार्यवाही प्रस्तावित की गई थी, जिसके बाद से ही राजनीति के दिग्गज इस कारोबार में उतर गए और रेत ठेकेदार के साथ मिलकर न सिर्फ इस काम में हिस्सेदारी कर बैठे बल्कि संरक्षण भी दे रहे हैं। खास बात यह है कि वंशिका ग्रुप द्वारा वैध खदानों की आड़ में रेत खदानों से लगे ऐसे तमाम क्षेत्र हैं जहां से अवैध तरीके से रेत का उत्खनन कराया जा रहा है। इतना ही नहीं, बाकायदे इन खदानों में मशीनों से रेत उत्खनन कार्य किया जा रहा है, साथ ही अवैध रेत की रॉयल्टी काटकर उन्हें वैध किया जा रहा है। सूत्रों की माने तो वंशिका ग्रुप ने ऐसे कई स्टाफ को जगह बनाई हुई है जहां रोजाना सैकड़ों गाड़ी अवैध रेत का भंडारण हो रहा है, लेकिन स्थानीय जिम्मेदारों की चुप्पी से बेखौफ अवैध रेत उत्खनन का व्यापार जारी है।